नमस्कार दोस्तों, मैं Krishna Murti आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, LIC Policy Holders के लिए मैं बताना चाहता हूं, जिनके पास LIC पॉलिसी है और वो Demat Account ओपन करना चाहते हैं, किन सावधानियों का आपको ध्यान रखना होगा Demat Account ओपन करने के बाद, और आप कैसे इन्वेस्टर हैं मैं बताने वाला हूं। वीडियो आप देखते रहें, वीडियो अच्छा लगे कृपया लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। सबसे पहले अगर आपको LIC IPO में अप्लाई करना है, यहाँ पे अपने LIC पॉलिसी में पैन नंबर अपडेट कर दे, मैंने बता रखा है। यहाँ पे जाके आप क्लिक करके आप चेक कर सकते हो, पॉलिसी नंबर पुट कर दो, डेट ऑफ बर्थ पुट कर दो, पैन नंबर पुट कर दो और कैप्चा पुट करके देख लो आपके पॉलिसी में पैन अपडेट है या नहीं है। अपडेट है तो कोई दिक्कत नहीं है, नहीं अपडेट है तो यहाँ पे आप क्लिक करके यहाँ पे आप प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करो, जो भी डिटेल्स है वीडियो अवेलेबल है, मैंने बता रखा है, वैसा फिल करो और पॉलिसी में पैन ऐड करो। इसके बिना अगर आप LIC Policy Holder के अंदर अप्लाई करते हो तो आप एलिजिबल नहीं रह जाओगे, क्योंकि LIC चेक करेगा आपके पैन पे कि आपको पॉलिसी है या नहीं है, और वो देखेगा कि कोई भी पॉलिसी में आपका पैन नंबर अपडेट नहीं है तो आपके IPO एप्लीकेशन रिजेक्ट कर देगा। उसके बाद कंप्लेन भी करो कोई फायदा नहीं होने वाला। तो ये चीज़ ध्यान रख लेना, अपने LIC पॉलिसी में पैन नंबर अपडेट कर दो। उसके बाद आप आईपीओ जो है जिसके नाम पे पैन कार्ड है उसी के नाम पे Demat Account होना चाहिए। Demat Account का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वीडियो मैंने बना रखा है कैसे अकाउंट ओपन करना है LIC Demat Account, जाके देख सकते हो, उसी प्लेलिस्ट में होगा। इसके बाद दोस्तों बता दूं, आप वो करके LIC Policy Holder के अंदर अप्लाई कर सकते हो। पैन नंबर कंपलसरी है आपको ऐड करना अपने पॉलिसी में, ये चीज़ समझ गए। अब मैं आपको कंसर्न बताता हूँ कि Demat Account क्या है और क्या आपको दिक्कत हो सकती है और आपको रिस्क एंड रिवॉर्ड की समझ नहीं है तो। Demat Account एक अच्छी चीज़ है, कोई बुरी चीज़ नहीं है। Demat Account क्या होता है, लॉकर मतलब बैंक में आप कुछ लॉकर में रखते हो, जैसे आपके कीमती सामान हुए, गोल्ड हुआ, कुछ भी हुआ तो आप उसको लॉकर में रखते हो। सेम समझ लें स्टॉक के लिए Demat Account एक लॉकर है जिसको मैनेज करती है एनएससी और बीएसई, एक तरह से गवर्नमेंट मैनेज करती है। आप जो भी स्टॉक बाई करते हो वो चल जाता है आपका एनएसडीएल में या सीडीएसएल में। दो डिपॉजिटरी है इंडिया में, सीडीएसएल को मैनेज करता है प्रमोटर है उसका मेनली बीएसई, और एनएसडीएल को मैनेज करता है उसका मेन प्रमोटर है एनएससी। तो एनएससी बीएसई दो गवर्नमेंट एक्सचेंज है इंडिया के। सिंपल चीज है, समझ गए। मतलब आप जो स्टॉक बाई करोगे वो आपका डीमेट में जाएगा, सेफ रहेगा, कुछ भी हो जाए किधर भी वो स्टॉक आपका सेफ रहेगा जब तक कंपनी चल रही है। और ये सेबी का रूल है कि जो भी आप स्टॉक बाय करते हो वो आपको डीमेट में जाना कंपलसरी है, इसीलिए जो है आपको LIC जो है मांग रही है Demat Account. ऐसा कंपलसरी नहीं होता तो Demat Account वो नहीं मांगती। मांगने का एक ही रीजन है कि आपको मान लो LIC IPO मिलता है, पॉलिसी होल्डर के अंदर अप्लाई करते हो तो वो आपका जाएगा सेफ लॉकर Demat Account में, समझ गए। कोई सा भी Demat Account ओपन कर सकते हो, वीडियो मैंने बता रखा है, प्लेलिस्ट में है, जाके आप देख सकते हो। यहाँ पे मैं एक चीज बोल दूं आपको, रिस्क एंड रिवॉर्ड समझना बहुत जरूरी है। अगर आप थोड़ी भी गलती किए पोर्टफोलियो साफ होने में टाइम नहीं लगने वाला। अगर आप LIC में इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप बिल्कुल कंजर्वेटिव इन्वेस्टर हो। कंजर्वेटिव इन्वेस्टर का मतलब होता है आपको रिस्क नहीं लेना।
आप आपने पैसे, आप पैसे पुट कर रहे हो, भले चार परसेंट रिटर्न दे, पाँच परसेंट रिटर्न दे, छः परसेंट रिटर्न दे एलआईसी, आपको ट्वेंटी ईयर्स के बाद, ट्वेंटी फाइव ईयर्स के बाद दुनिया खत्म हो जाए, लेकिन एलआईसी जो है पैसे आपको दे देगी। ये कंफर्मेशन एलआईसी की तरफ से है कि आपने जो पैसे पुट किए हैं ट्वेंटी ईयर्स के बाद, ट्वेंटी फाइव ईयर्स के बाद जो भी आपका पॉलिसी टर्म है उसके बाद जो है पैसे मिलने आपको कंफर्म है। भले वो चार परसेंट मिले, पाँच परसेंट मिले, छः परसेंट मिले, जैसा पॉलिसी है, जैसा पॉलिसी का रिटर्न है वैसा आपको मिलने वाला है। यहाँ पे कोई भी दो राय नहीं है। कंजर्वेटिव इन्वेस्टर मतलब आपको बिल्कुल रिस्क नहीं लेना कि आपने इन्वेस्ट किया, पैसे नीचे आ रहे हैं, आपकी हालत ख़राब हो रही है, पैसे ऊपर जा रहे हैं, नीचे आ रहे हैं, कंपनी खत्म होगी, पैसे जीरो हो गए, ये सब आपको कुछ टेंशन नहीं लेना। आपने पैसे पुट किए और आपको ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव ईयर्स के बाद जो भी पॉलिसी टर्म है उसके बाद पैसे आपको मिल जाएंगे। कंजर्वेटिव इन्वेस्टर का मतलब आपको रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना। तो conservative investor mainly post office saving schemes वाले होते हैं, या फिर मान लो बैंक एफडी वाले होते हैं, या फिर एलआईसी वाले होते हैं। तो आप उस कैटेगरी में हो, आपको जो है ज़्यादा रिस्क नहीं लेना, पैसे की सेफ्टी चाहिए। यहाँ पे मैं बोल रहा हूँ Demat Account ओपन करने के बाद आपका नंबर जो है सर्कुलेट होगा, वो होता ही होता है, आपको बहुत सारे फ़ोन आएंगे, ये आएंगे ही आएंगे। ये चीज़ें मैं आप पहले से बता दूँ। Do not fall in trap after opening demat account. Open करने के बाद आपको कॉल आएगा, sir one percent per day profit, twenty percent per year profit, hundred percent sure return, समझ गए, डेली अर्निंग पॉकेट मनी आपको निकाल के दूंगा मैं, कंफर्म निकाल के दूंगा। ये चीज़ें में आप इस ट्रैप में फंसना मत। इस ट्रैप में फंसना मत कि मतलब सिंपल टर्म है, मान लो आपने थोड़े पैसे भी दिए उसको, सिंपल मैं जो बताता हूँ आजकल होता क्या है, सिंपल टर्म है, वो चीज़ आप ध्यान रखना। थोड़े पैसे दिए आपने, three days, four days, five days market support किया, मैंने कॉल दिया आपको, वो कॉल सही चल रहा है, मैंने आपने वन लाख रुपीज़ दिए मुझे टेस्ट करने के लिए, आप वन लाख रुपीज़ का रिस्क ले सकते हो, तो मैं कॉल करूंगा आपको, आपको लग रहा है कि हाँ ठीक है, एक बार एक बार ट्राई करना चाहिए, आपने वन लाख रुपीज़ पुट किए, one day, two day, three day, four day, five day, मैंने कॉल दिया, कॉल सारे हिट हो गए, आपका वन लाख का टू लाख थ्री लाख बन गया। तो आप ये मत मान लेना कि मार्केट ऐसे ही काम करता है। अगर मार्केट ऐसे काम करता है तो क्या एलआईसी के पास कोई पॉलिसी नहीं होती क्या आपको पर डे वन परसेंट प्रॉफिट देने की? एलआईसी के पास कोई पॉलिसी नहीं होती क्या पर ईयर आपको ट्वेंटी परसेंट रिटर्न देने की? एलआईसी के पास कोई पॉलिसी नहीं होती क्या आपको हंड्रेड परसेंट पर ईयर रिटर्न देने की? एलआईसी नहीं दे पा रहा है क्योंकि उसको पता है मार्केट में रिस्क एंड रिवॉर्ड क्या है। समझ गए? एलआईसी ज़्यादा पैसे किसी के पास है क्या? एलआईसी ज़्यादा टेक्नोलॉजी किसी के पास है क्या? एलआईसी ज़्यादा मैन पावर किसी के पास है क्या? तो सिंपल टर्म है, जब एलआईसी ऐसा नहीं कर रही है आपके पैसे के साथ तो आप अपने पैसे पे ध्यान रखना। अगर मान लो मैं फिर से बता दूं, कोई गलती गलती होगी आपसे, गलती होने के चांसेस नहीं है, मेरी बात आप नहीं मानोगे, लेकिन ये चीज़ याद रखना, अपने माइंड में रखना कि गलती होगी, मेरे बातों को आप कोरिलेट कर लेना और जहाँ गलती होती है वहीं रुक जाना, उससे आगे गलती मत करना कि उसको रिकवर करना है मुझे जो पैसे लॉस हो गए हैं, और वो काम करने का फिर से जो है आपका पैसा जाने वाला है। Trading से पैसे नहीं बनते, वो चीज़ ध्यान रख लेना। तो ये वाले ट्रैप में आप मत फंसना, कॉल आपको बहुत आने वाले हैं। LIC पॉलिसी होल्डर को वही दिक्कत है, समझ गए? सबसे बड़ी दिक्कत एलआईसी के पॉलिसी होल्डर के साथ यही होने वाला है। What you will get in LIC investment after twenty years, आपको बोला जाएगा सर बीस साल के बाद एलआईसी पॉलिसी आपका डबल करेगा पैसा, मैं आपको पर डे पैसा डबल करके देता हूँ, एक महीने में पैसा डबल करके देता हूँ मैं आपको, डबल एवरी मंथ पैसा डबल हो जाएगा। ये काम कुछ भी मत करना। कर, करोगे तो मुझे पता है करने वाले हो, लेकिन ध्यान रखना मेरी बातों को, ऐसा होता नहीं है। जैसे ही आप पैसे पुट करोगे, थोड़े पैसे पुट करना पहले, कम से कम वन ईयर तक देखना कि वो कैसा हो रहा है, देख लेना, वर्कआउट नहीं कर रहा छोड़ देना, वहीं स्टॉप कर देना। LIC पॉलिसी आपके लिए बेस्ट है। If you fall in trap और become over expert, over expert मतलब आपने खुद से Investment किया, दो ट्रेड, तीन ट्रेड, चार ट्रेड, पांच ट्रेड किया आपने और आपको लगा कि मुझे मार्केट समझ में आ गया है, आपने पूरे पैसे ले आए, पूरे पैसे सेविंग्स आपने इन्वेस्ट कर दिया, आपको जो है बहुत जल्दी ही समझ में आ जाएगा मार्केट कैसे काम करता है। तो ये भी चीज़ ध्यान रख लेना, आपको एक्सपर्ट नहीं बनना है, ओवर एक्सपर्ट बिल्कुल नहीं बनना है। जहाँ पे आपकी समझ है, जहाँ तक आपकी समझ है वहीं तक रहें, जहाँ तक आप समझ रहे हैं चीज़ों को, उससे ऊपर आप जाओगे फिर दिक्कत है पोर्टफोलियो पे। पैसा मेरा नहीं है, मैं आपको इंटीमेट कर दे रहा हूँ कि आपको जो है समझ में आ जाए, गलती हो तो। First understand risk and reward for every investment, then take action. Simple concept है। अगर पर डे पैसे डबल होते तो क्या LIC का पैसा नहीं था क्या? सिंपल कॉन्सेप्ट है, नहीं होता है, इसीलिए बैंक एफडी बनाया गया है, इसीलिए आपको पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम्स बनाया गया है, इसीलिए आपको LIC बनाया गया है, इसीलिए आपको इंश्योरेंस स्कीम्स बनाया गया है, इसीलिए आपको जो है सब चीज़ें बनाई गई है कि जैसा इन्वेस्टर हो वैसा जो है Investment हो। LIC में Investment करने का मैंने बता रखा है पहले रीजन क्या है कि आपको जो है कुछ भी हो जाए पैसा जो है आपका सेफ है ट्वेंटी ईयर्स के बाद, ये सिक्योरिटी आपको मिलती है LIC की तरफ से। Demat Account, आपको क्या Demat Account नहीं खोलना चाहिए? बिल्कुल खोलना चाहिए। आपको Investment करना है, Investment करना है इन द सेंस कि जो चीज़ आप समझ में आता है वही चीज़ करें। मान लो LIC, LIC समझ में आता है, LIC पॉलिसी है आपको, LIC पॉलिसी है मतलब LIC में आप Investment कर रहे हो, सिंपल आप समझो, कुछ भी मत देखो, कुछ भी समझ समझने की जरूरत नहीं है आपको। LIC में आप Investment कर रहे हो, LIC में आपको पता है थर्टी ईयर्स के बाद मुझे पैसा मिलने वाला है, आपको ये चीज़ें पता है ना, बस LIC थर्टी ईयर्स तक रहने वाली है। अगर नहीं पता होता तो आप Investment नहीं करते। सिंपल टर्म है, अगर आप LIC में थर्टी ईयर्स का पॉलिसी ले रहे हो तो LIC आपको पता है थर्टी ईयर्स तक रहने वाली है। सिंपल कॉन्सेप्ट है, LIC टाइप की कंपनी में आप इन्वेस्ट करो और छोड़ दो। ओवर एक्सपर्ट मत बनना, एस्ट्रोनॉमिकल एक्सपर्ट मत बनना, अपना नॉलेज जो है एक्स्ट्रा जहाँ तक है वहीं तक रखना, उसके ऊपर मत जाना, नहीं तो पोर्टफोलियो पे बहुत बड़ा रिस्क हो सकता है, वो देख लेना। वो जो चीज़ें हैं मैं क्लियर कर दूं पहले से ही, ये होने वाली है। नॉलेज का मैं फिर से बोलता हूँ, मेरे अंडरस्टैंडिंग में नॉलेज का बस एक ही काम होता है कि जहाँ आप गलती करते हो उसको कोरिलेट कर लेते हो। अगर नॉलेज नहीं होती है तो आप उस गलती को बार बार करते हो और उस गलती को सही करने की कोशिश करते हो जो कि नहीं होता, और लॉस पे लॉस करते रहते हो। तो नॉलेज जो है, जो होता है मार्केट में, मैंने बता रखा है, ये हो सकती है आपके साथ, वो चीज़ें ध्यान रखना। Demat Account ओपन करना आपको कंपलसरी है, अगर आप LIC IPO में अप्लाई कर रहे हो तो जरूर कर लेना। Demat Account बुरा नहीं है, Demat Account अच्छा है। और आप LIC टाइप के स्टॉक्स लेते हो, LIC हो गया, पीडीलाइट हो गया, आप बिस्किट इतने साल से खा ले खा रहे हो ब्रिटानिया का, वो हो गया, आईटीसी गोल्ड फ्लेक सिगरेट कब से चल रहा है वो हो गया। चीज़ें आपको समझ है, वो आप Investment करते हो, थोड़ा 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 ही करते हो तो आपको लॉन्ग टर्म में जो बेनिफिट दिखने लगेगा आपको और चीज़ें समझ में आने लगेंगी। इंस्टेंटली जल्दी पैसे बनाने के चक्कर में जो है गलती मत कर लेना, मैं बस यही बताऊंगा आपको। दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, वीडियो अच्छा लगा कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Trading और Demat Account लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाकर ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता होता है, मैं नाइट को एट पी एम लाइव आता हूँ, वहां पर आके पूछ लेना। Sir social media site, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहां भी आपको Learning Mirror दिखे ज्वाइन कर लो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।